आज मैं आई हूँ एक और Amazon haul वीडियो लेकर जिसमें मैंने Amazon से कुछ और समान खरीदा है तो वही सब मैं आपको दिखाऊंगी उसका रिव्यू दूंगी यह प्रोड़क्स जो है वह मैंने काफी टाइम पहले खरीदे थे और उनको यूस किया है तो उसके बारे में मैं आपक का फायदा हुआ है मुझे तो चली शुरू करते हैं इस वीडियो को और सबसे पहले मैं दिखाऊंगी वार्डरोव और्गनाजेशन के लिए मैंने कुछ बास्केट्स खरीदे हैं जिसमें सबसे पहले है यह लाज बास्केट है जो बहुत ही आपनी वीडियो में देखा हो तो मैंने भी एक बास्केट ओर्डर किया था यह बहुत ही यह लाज बास्केट है इसमें कप्डे रखे हुए तो मैं यह यूस कर रही हूं और बहुत ही यूसफुल है आपका वार्डरोब और्गनाइज रहता है और इसका प्राइज है एट नैंटी नाइन ऐसे मुझे मै अज़ाग लग साइज का भी होता है स्मॉल मीडियम और लार्ज तो मैंने अउनली लार्ज के फू यह लिये थे तो सेम साइज का है तो वारडरो में भी ही एक प्वल सादित दिखता है तो यह दो है और मैंने एक क्या था यह ऐसे के बास्केट यह है वाज की यह हैं ऐसे तो सेट है यह दो है इसे छोटे दो है और एक बड़ा साइज है तो यह पांच का सेट था और इसका प्राइज है 12.99 तो यह भी मेरा वार्डरोब और्गनाइजेशन के लिए यूसफुल है काफी है यह मैं अपने हस्बन के वार्डरोब में रखती हूँ तो इसका दिखाती हूँ कैसे और्गनाइज कर रखा है यह है बड़ा बास्केट इसमें मैंने रखे हैं टी-शिर्ट और लोवर रखा है यहां यह दो सेम साइज के हैं एक में सॉक्स रखा है यह और एक में मैंने रखे हैं की यहां पर है वेस्ट और यहां पर अंडर गार्मिंट से इन दोन ये ये भी एक और्गनाइजरी है वैक्यूम इसके साथ ये एक वैक्यूम के लिए ये एक मिलता है जिससे अगर ये मैंने भी तक यूज किया नहीं है तो इसमें वूलन के कपड़े रख सकते हैं इसमें पांच का सेट है ये पांच है मतलब साइज अलग-अलग है एक बिग ह किता बड़ा है ये देखो बहुत बड़ा है ये एक बीग है दो सेम साइज है जो चार है वो सेम साइज की है और एक सबसे बड़ा है नेट्स है नेट्स में दिखाती हूँ आपको ये मैंने ओर्डर करा था ये है फ्रिज मेंगनेट बोड है वाइट बोड जैसे हमें हम कोई चीज भूल जाते हैं हमें याद नियाता हमें अपना टैम टेबल डेली रूटीन या वीकली रूटीन डेली बनाना पड़ता है तो हम इसमें लिख सकते हैं यह मैं फ्रिज में लगा के रखती हूं अगर हमें अपना मील प्लान करना है वह लिख सकते हैं कुछ समान खरीदने के लिए हमें लिखना है तो वह हम यहां लिख सकते हैं यह मैं फ्रिज में लगाके रखती हूं इसमें भी हम कुछ भी अपना लिख सकते हैं बच्चों को भी दे सकते हैं वह स्टडी के लिए यूज कर सकते हैं कुछ लिख सकते हैं इसके अंदर और अपने पढ़ाई भी कर सकते हैं तो यह है अच्छा इसका प्राइज में बता दू इसका प्राइज मैंने नहीं बताया जो यह वाला है 299 का and this one is 379 379 का है यह तो और उसके बाद है मेरा मैंने यह कान के कुछ एरिंग और करे थे बहुत अच्छे है मैं सोच्छी ती पता नहीं कैसे आएंगे खराब निकलेगा चलेगा नहीं लेकिन बहुत ही अच्छा है यह यह देखिए बहुत ही सुन्दर है बहुत अच्छा लगता है यह मैंने पैन के अपना एक वीडियो भी बनाया हुआ है तो बहुत क्रेस फिल बहुत ही सुन्दर लगता है तो देखिए बहुत सुन्दर लगता है दोनों 199 के यह भी 199 का यह भ तो यह दो है और एक और मैं आपको दिखाती हूं हम प्लांट्स खरिदते हैं लेकिन प्लांट्स हमारे होते नहीं है कुछ दिनोबादी सूख जाते हैं तो सबसे अच्छा तरीका है यह दिखे आपको आटिफीशल प्लांट्स तो यह दिखाती हूं मैं आपको यह देखे य यह है artificial plant, जो मैंने Amazon से order किया था, बहुत ही natural, बहुत ही real plant लगता है, यह बहुत अच्छा है, प्लास्टिक का है, और इसका जो नीचे का यह है, यह wood का है, brown wood, brown color में है, wood का है, और उपर का जो यह plants है, यह leaves है, यह plastic के है, लेकिन real लगते है, बहुत सुन्दर लगता है, तो यह मैंने ऐसे करके अपना हैंग करा हुआ है घर में बहुत अच्छा लगता है तो इसका प्राइज है इस प्लांट का यही है मेरा Amazon haul जो मैंने Amazon से कुछ प्रोड़क्ट सरी दे दिया है कि कोंसे प्रोड़क्त यूसफुल है कोंसे नहीं है तो यही है और एक और मेरा Amazon haul video है जो मैंने कुछ दूनों पहले लोट किया था अप्लोड किया था तो वह भी आप आप जाके देख सकते हैं और आपको मेर वीडियो अच्छी लगए तो प्लीज मेरे चैनल सब्सक्राइब करिए लाइक कीजिए और शेयर कीजिए फिर मैं मिलती हूँ आपसे अपने एक नेक्स्ट वीडियो में जिसमें भी कोई हॉल या कोई फैशन वीडियो ले क्या होंगी तो मिलती हूँ आपसे अगली वीडिय में तब तक के लिए बाई